राजस्थान विधानसभा की सरकारी आश्वासन संबंधी समिति की बैठक आज विधानसभा में आयोजित की गई। समिति के सभापति और भाजपा प्रदेश महामंत्री जितेंद्र गोठवाल ने सदन में सवालों के जवाब नहीं देने पर नाराजगी व्यक्त करते हुए अधिकारियों को फटकार लगाई। गोठवाल ने अधिकारियों को सभी विभागों के लंबित सवालों के जवाब के लिए तीन महीने की मोहलत देते हुए कहा कि कार्य में लापरवाही बरतने वालों के खिलाफ भजनलाल सरकार सख्त है। ऐसे में तीन माह के दौरान लंबे सवालों के जवाब नहीं देने वाले अधिकारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। भाजपा प्रदेश महामंत्री एवं समिति के सभापति जितेंद्र गोठवाल ने कहा कि राजस्थान विधानसभा में आज आश्वासन समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक में पंद्रहवीं विधानसभा के सवालों के जवाब पर चर्चा की गई। इस दौरान तीन सवाल ऐसे पाए गए जिसमें संबंधित विभाग या अधिकारियों द्वारा जवाब ही नहीं दिया गया। विधानसभा सदस्यों द्वारा जनता से जुड़े सवालों को सदन में उठाया जाता है, लेकिन संबंधित विभाग के अधिकारियों द्वारा उनके सवालों के जवाब तक नहीं दिए जा रहे। यह स्थिति गंभीर और चिंतनीय है।
देखिए, विधानसभा की सरकारी आश्वासन कमेटी की आज बैठक थी। दुर्भाग्य इस प्रदेश का, जो जनप्रतिनिधि चुनकर जाता है और विधानसभा में जब सवाल लगाता है, उसके बाद उसकी आशा रहती है कि विधानसभा से, मंत्रियों से, अधिकारियों से उसका सही रिप्लाई और समय पर रिप्लाई मिले। लेकिन पिछली सरकार के 261 क्वेश्चंस पेंडिंग है, 261 सवाल पेंडिंग है, जो जनप्रतिनिधि हजारों वोट लेकर विधानसभा में जाता है, उसके बाद भी अधिकारियों ने उसको गंभीरता से नहीं लिया। दुर्भाग्यपूर्ण है कि पिछली सरकार विधानसभा को लेकर भी गंभीर नहीं थी, सदन को लेकर भी गंभीर नहीं थी और जनता को लेकर भी गंभीर नहीं थी। आज मैंने अधिकारियों को निर्देशित किया, तीन महीने में इन सभी क्वेश्चन का रिप्लाई दें, अन्यथा सरकार के द्वारा कार्रवाई कराई जाएगी। अधिकारियों की लापरवाही बर्दाश्त नहीं करेंगे। सदन के अंदर, विधानसभा के अंदर अगर कोई क्वेश्चन आया है तो उसका रिप्लाई देना अधिकारियों की ड्यूटी बनती है। माननीय मुख्यमंत्री जी से बात कराकर इस समिति में जितने पेंडिंग इश्यूज हैं उनमें लापरवाही करने वाली अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई कराएंगे।